Welcome to English Baba channel. आज हम class 11th English hornbill book से जो चैप्टर नंबर 5 है the ailing planet, इसके करेंगे question answer. और question answer पे डायरेक्ट बढ़ने बढ़ूं उससे पहले मैं आपको समझाऊंगा कि ailing planet का मतलब, एलिंग का मतलब होता है बीमार, प्लेनेट है हमारी अर्थ। तो यहाँ पे मैंने एक डायग्राम के थ्रू आपको समझाने की कोशिश की है कि हम लोग क्या कर रहे हैं, अपनी अर्थ पे ज्यादा से ज्यादा पेड़ों को काट रहे हैं और पॉल्यूशन कर रहे हैं, प्लास्टिक का यूज कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारी अर्थ की तबीयत, तबीयत से मेरा मतलब है जो अर्थ है वो खराब हो रही है। ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखो तो हमने दो तरह से डिवाइड किया है। एक तरफ जो एक्टिविटीज हमें करनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा प्लांट लगाने चाहिए जिसमें ऑक्सीजन लेवल अच्छा रहेगा, ट्रीज वगैरह रहेंगे, ठीक है, और सब लोग हेल्दी रहेंगे और अर्थ भी हमारी ठीक रहेगी। दूसरी तरफ जो कि एक गलत चीज है, गलत चीज क्या है कि हम ज्यादा से ज्यादा पेड़ों को काट रहे हैं, इतनी सारी हमने मशीन्स, धुआं वुआं ये सब हो रहा है, तो ये सब गलत है। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर जो है बेस्ड है इसी चीज पे कि हमने अपने अर्थ को बीमार बना दिया है, खराब कर दिया, जिससे हमारा खुद का सर्वाइवल अब खतरे में आ गया है। क्वेश्चन नंबर 1 देखो, locate the lines in the text that support the title the ailing planet. आपको वो लाइंस जो इस चैप्टर में दी गई हैं वो बतानी है जो इस टाइटल को सपोर्ट करती है कि हमारा जो प्लेनेट है, हमारी जो माँ है, धरती माँ जो है वो एल मतलब खराब या बीमार हो रही है। तो देखो यूजली हम question answer को याद करते हैं, लेकिन ये वाला जो आंसर है बस आपको समझना है, याद नहीं करना, क्योंकि हमें एग्जैक्ट लाइन कॉपी करनी है आपके चैप्टर से। ठीक है, सो चिल्ड्रन अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार जल्दी से लाइक कर दो। I hope कि आपने वीडियो को लाइक कर दिया। So the following lines in the text support the title the ailing planet. ये पूरा वहीं से उठाया क्वेश्चन से। कौन कौन सी लाइन है? एक लाइन है आपके बुक में से यानी चैप्टर में से, are we to leave our successor. देखो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर बंद है, याद नहीं करनी, मैं बता रहा हूं, बस आपको ये क्वेश्चन समझ लेना है। Are we to leave our successor, successor कौन होते हैं? हमारी आने वाली पीढ़ी, आने वाले बच्चे। क्या हम अपनी पीढ़ी के लिए ये छोड़ जाएंगे अ स्कॉर्च्ड प्लेनेट, एक ऐसा प्लेनेट जिस पर कुछ नहीं बचा होगा, जिस पे केवल डेजर्ट बचे होंगे, इम्पॉवरिश्ड लैंडस्केप जहां पे कोई पेड़ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, बस धूल धक्कड़ पॉल्यूशन और ये सब होगा, और एलिंग एनवायरनमेंट, और ऐसा एनवायरनमेंट क्या हम छोड़ के जाएंगे अपने आने वाली जनरेशन के लिए जिसपे केवल बीमारियां होंगी। एक और लाइन है चैप्टर में, a 3 year study using satellites and aerial photography. Aerial photography का मतलब होता है जो सैटेलाइट के थ्रू या ऊपर से ड्रोन के थ्रू जो फोटोग्राफी होती है वो, conducted by the United Nations warns that the environment has deteriorated so badly that is critical in many of the 88 countries investigated. तो यूनाइटेड नेशंस ने 3 साल तक लगातार सैटेलाइट से और एरियल फोटोग्राफी के थ्रू जो स्टडी की है, इतनी खराब कंडीशन हो गई है जिसमें से 88 88 कंट्रीज की तो जो कंडीशन है वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल बताई है। मैं बार बार बता रहा हूं इस बात को, आपको ये वाला क्वेश्चन लर्न नहीं करना, क्योंकि कर ही नहीं सकते हो इस तरह की लाइंस, क्योंकि ये बस आपको समझना है, ठीक है। हाँ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएंगे उन्हें आप लर्न भी कर सकते हो, समझ सकते हो, दोनों काम कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what does the notice the world's most dangerous animals at the cage in the zoo at Lusaka Zambia signify. जो एक जू है, एक चिड़ियाघर है लुसाका जाम्बिया में, उसमें एक केज के अंदर एक आ, वो रखा हुआ है, ठीक है, most dangerous, the world's most dangerous animal, कि इसके अंदर सबसे दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर है। अगर आपने चैप्टर पढ़ा है तो उस केज के अंदर जब जाते हैं तो वहां पे एक शीशा लगा हुआ है, तो शीशे में इंसान को अपनी ही मूरत दिखाई देती है, अपनी सूरत दिखाई देती है। तो यानी कि वो ये कह रहा है कि सन, इस संसार का जो सबसे खतरनाक सबसे बेकार जानवर है वो खुद इंसान है। तो देखो आंसर को हमने कैसे लिखा है, उससे पहले मैं आपको ये दिखा दूं। देखो आपने हो सकता है इंटरनेट पे ये चीज देखी हो, सैड ट्रुथ, जहां पे इंसान रहते हैं वो जगह देखो कैसी है, पॉल्यूशन से भरी हुई है, धुआं, धक्कड़, ठीक है, और प्लास्टिक, गंदगी, और यहाँ पे देखो इंसान रहते हैं। तो अगर मैं आपको बोलूं आपको कौन सी जगह पे रहना पसंद करोगे, तो आप ऑब्वियसली कहोगे कि सर हमें दूसरी वाली जगह जहां ग्रीनरी है, पेड़ है, ऑक्सीजन लेवल अच्छा है, बढ़िया हर चीज है, ठीक है। तो आंसर देखेंगे, the notice, पूरा लाइन यहां से उठाई है मैंने, the notice the world's most dangerous animals, the world's most animals at the cage in the zoo at Lusaka Zambia signify. तो यहां से लेके यहां तक तो पूरा क्वेश्चन में से हो गया। That man has deteriorated the planet for a long time. इंसान ने ये जो प्लेनेट है, हमारी धरती माँ है, उसे डिटोरिएट का मतलब पूरी तरह से खराब कर दिया, झकझोर दिया है लंबे समय से। That his own survival is under threat now. और इतनी बुरी तरह से हमने अपनी प्लेनेट अर्थ को खराब कर दिया है कि हमारा खुद का सर्वाइवल, हमारा खुद का जिंदा रहना अब मुश्किल हो गया है अर्थ के ऊपर। Next question, how are the earth principal biological system being depleted? जो अर्थ का जो खुद का बायोलॉजिकल सिस्टम है, भाई नेचुरल बायोलॉजिकल सिस्टम है, जिसमें क्या होता है, एक एनिमल पैदा होता है, ठीक है, वो अपनी लाइफ जीता है और फिर उसी मिट्टी में वो मर जाता है, ठीक है। अब हमने क्या किया है, उस सिस्टम को डिप्लीट मतलब खराब किया। कैसे? The earth biological systems are being depleted by the following practices by man. इन चार वजहों से। कौन कौन सी? ओवर कटिंग ऑफ फॉरेस्ट, क्योंकि हम जरूरत से ज्यादा फॉरेस्ट को काट रहे हैं। नंबर टू, ओवर फिशिंग, जरूरत से ज्यादा मछलियों का हम शिकार कर रहे हैं। ओवर माइनिंग, जरूरत से ज्यादा हम माइनिंग कर रहे हैं। मेकिंग क्रॉपलैंड्स बैरन। अब क्रॉपलैंड्स क्या होती हैं? ऐसा एरिया जहां पे हम खाने के लिए अनाज उगाते हैं, खाने वाली जो क्रॉप्स हैं उन्हें उगाते हैं। और हमने क्या किया, डेवलपमेंट के नाम पे रोड बना दिए, ज्यादा से ज्यादा मॉल बना दिए, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बना दिए, स्कूल्स बना दिए। तो हम उन लैंड्स को क्या करते जा रहे हैं, बैरन करते जा रहे हैं, ठीक है।
लास्ट क्वेश्चन करेंगे। Why does the author agree that the growth of world population is one of the strongest factors distorting future of human society? Author ये वाली बात क्यों कहते हैं कि जो बढ़ती हुई आबादी है वो सबसे बड़ा फैक्टर है, डिस्टॉर्टिंग मतलब खराब करने में ह्यूमन के फ्यूचर को। भाई जाहिर सी बात है। अब देखो पूरा आंसर देखो कैसे बनाएंगे हम। The author agrees that the growth of the world population, the author agrees that the growth of world population is one of the strongest, is one of the strongest factors distorting the future of human society. तो यानी ये दो ढाई लाइन तो हमने एज इट इज कहां से उठा ली, क्वेश्चन में से उठा ली। अब क्योंकि वाई से क्वेश्चन जब भी शुरू होता है तो उसका आंसर हम देते हैं because. Because more population need more food. भैया ये तो बच्चा भी बता देगा, ज्यादा पॉपुलेशन को ज्यादा खाना चाहिए, ज्यादा जमीन चाहिए रहने के लिए, ज्यादा रिसोर्सेज चाहिए। द एरिया इज लिमिटेड। अब यार अर्थ का जो एरिया है वो तो लिमिटेड है ना, एरिया थोड़ी बढ़ रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रही है। Development is not possible if world population continues to grow so rapidly. Development possible नहीं है अगर जो वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है इसी तरह से बढ़ती जाएगी। इंक्रीजिंग पॉपुलेशन ब्रिंग्स हंगर, ज्यादा जब ज्यादा पॉपुलेशन बढ़ती है जिसकी वजह से हंगर, भुखमरी, पोवर्टी, गरीबी और अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है बेरोजगारी, यानी लोगों को नौकरी नहीं मिलती है। सो आई होप कि ये बड़ा अच्छा लगा होगा। लास्ट क्वेश्चन का आंसर देखता हूं आप में से कितने बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में देते हैं और राइट आंसर देते हैं। What was the issue raised by the author in the chapter The Ailing Planet? Ailing Planet में ऑथर ने कौन से इश्यू पे बात की है? A global warming, B save water, C save electricity या D deteriorating health of the earth. ठीक है, सो आप आंसर दे सकते हो ए, बी, सी या डी, जो भी आपका आंसर है। आई होप मेरी ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।